दोस्तों, Virat कोहली और rohitsharma फैंस के लिए एक बहुत बढ़िया न्यूज़ है, क्योंकि हमें जो लग रहा था कि टी ट्वेंटी से rohitsharma और Virat कोहली को हटाया जा सकता है, उसको खारिज करते हुए Indian management Indian T20i squad में Virat कोहली और rohitsharma को लेकर आए हैं। हम अगर बात करें अफगानिस्तान के खिलाफ इंडिया की 11 तारीख से जो खेल होने को है, उसमें rohitsharma एज अ कैप्टन खेलेंगे, Virat कोहली भी वहाँ पे इंक्लूड है, Yashasvi Jaiswal, Tilak Varma, Jitesh Sharma as a wicket keeper, Sanju Samson as a wicket keeper खेलेंगे, शिवम दुबे का भी comeback होने को है, वाशिंगटन सुंदर, अक्षर पटेल, रवि बिश्नोई, कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह, आवेश खान और मुकेश कुमार के नाम यहाँ पे बढ़िया तरीके से रखा गया है। तो हम अगर बात करें एक परफेक्ट स्क्वाड की यहाँ पे तैयारी की कोशिश है और उसके साथ जो मेन दो प्लेयर थे जो टी ट्वेंटी और हर फॉर्मेट की महारथी है, उन दोनों को फिर से हम इंडियन टीम में देख पाएंगे और rohitsharma कप्तानी करेंगे और आप कह सकते हो एज अ कैप्टन यहाँ पे अंश ग्रहण लेंगे। तो हमें ज़रूर से अब पता चल रहा है कि 2024 के जो T20worldcup होने वाला है जून से, उसमें rohitsharma और Virat कोहली बढ़िया तरीके से हिस्सा लेंगे। तो इसके ऊपर आपका क्या राय है ज़रूर से बताना और ये जो टीम है इसके ऊपर भी आपका क्या राय है ज़रूर से इंक्लूड करना और युजवेंद्र चहल को क्या यहाँ पे इंक्लूड होना चाहिए था या नहीं, इसके ऊपर भी अपना राय ज़रूर से बताना। Thank you.